दोस्तो आज में बात करने वाली हूँ, एक ऐसी सब्जी के बारे में जिसे अगर हम करेले का छोटा भाई कहें तो गलग नहीं होगा, देखने में कटीला सा लगने वाला ककोडा, ये सब्जी जो होती है ये होती है सेहर का खजाना, ये सब्जी शरील को मजबूत करने के साथ हमारे शरील में मल्टी वाइटमीज भी पहुचाती है, ककोडा को आप सब्जी नहीं, बल्कि और शदी मान सकते हैं, आम भासा में इसको वन करेला भी बोलते हैं, इसमें वाइटमीन B12 से लेकर वाइटमीन D, कैलिशियम, जिंक, कॉपर और मेंगनिशियम जैसे पोशक तत इसे बारिश के दिनों में मिलती हैं, थोड़ी महंगी मिलती है, लेकिन जब आप इसे खाते हैं, लगातार इसका सेवन करते हैं, जब भी सब्ती मिलती है, तो आपको बहुत सारेल पीजीस से फाय्दा मिलता है, सिर्दद्द, बालों का जढ़ना, का रदद्द, कान का आपको डायविडीज है तो भी ककोरे की सब्जी आप डेली बनवा कर खा सकते हैं इससे आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल रहता है आपको बहुत जदा कमजूरी कहसास हो रहा है तो सबसे पहले हम अपनी डायट में शामिल करते हैं फलोर सब्जीयों गो तो ऐसे ही सब गलंग नामों से मिलता है यहां पर हमारे शहर में कटोला जो होता है वो थोड़े से छोटे साइस के मिलता है दिल्ली बगरा की जगों पर आप देखींगे तो जो कपोड़ा मिलेगा वो थोड़े से बड़े साइस का मिलता है पर इसका स्वाथ हर जगा एक ही होता है जमेह इस सब्जी में मौझूद होते हैं इसे वज़े से इसे खाने से हमारे शरीर को बहुत सारे लाब मिलते हैं और इस सब्जी को बनाने के बहुत सारे अलग-अलग तरीके होते हैं कुछ लोग इसे प्यास लेजुन के साथ बनाते हैं कुछ मसालों के साथ बनाते हैं पायदे मंद होता है इसके सबजी खाने से अगर आपको सिरदर्ध हो रहा है तो उससे काफी ज़ादा रिलीफ मिलता है और कभी-कभी क्या होता है कि खान पर और लाइफिस्टायल की गरबड़ी के चलते कभज और बावासीर हमारी शरीर में घर बना लेते हैं तो कभ़ज का सेवन करने से हमें कभज और बावासीर से भी छुटकारा मिल जाता है अगर आप डियाबिटीज के पेशेंट है तो इसे अपने डेली डायट में शामिल करें पूरे सीजन जितने भी दिन ये सबजी आती है आप इसको अपने डायट में शामिल करिए इस सबजी को खाने से अगर आपको दाद और खुजरी के समस्या भी है तो उससे भी रिलिफ मिलेगा आगर आपको फीवर आ रहा है तो उसमें भी ये सबजी फाइदेमन होती है इस सबजी की सेवन से ब्लड पेशर और कैंसर जैसी खतानाव बीमारिया भी दूर होती है तो दोस्तों देखा आपने इस सबजी के कितने सारे हैल्फ बेनेपेट्स है चली शुरू कर लेते हैं सबजी के रिस्पी जैसा कि आपने देखा मैंने के धूले खुले थे कजो हल्की सी बंडी तpected को काटर आला किया कट छूटे चोटे चोटे पार्ट में डिवाइट कर लिया कॉदे को खने से पहले ही अच्छा सेतरे जिए इसके साथ ही मैंने प्याज न हीह है प्यास के साथ बनने वाले ये सब्जी बहुत ही डेश्टी लगती है और उससे बड़ी बाद कि इसे आप इक दम हलके मसालों के साथ बना सकते हैं प्यास जब भूं जाए तब हमने डाले हैं अपने कटे हुए ककोडे ककोडे को अब हम क्या करेंगे प्यास के साथ अच्छे से मिलाने के बाद फ्लेम को मीडियम करेंगे और मीडियम फ्लेम पर एक बार ककोडे को अच्छे से फ्राई कर लेते हैं सब्जी बनाने के दोस्तों सबके अलग-अलग तरीके होते हैं आप इसे मसालों के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे हल्थ के हिसाब से खा रहा हैं, आप चाहते हैं कि आपके हल्थ को इससे बेनिफिट्स मिले, तो कोशिश करिए कि इसे आप इंदम सिंपल तरीके से बिना मसालों के साथ बनाईए, तो यहां पर देखिए कको मिनिट हम इसको फ्राई गरेंगे प्याज की साथ अब इस टाइम पर हम क्या करेंगे कि कि कोड़े में ही उप डाल देंगे थोड़ा-सा नमख तेश्ट के अपर जितना भी नमख आप चाहिए आप यहां पर डाल सकते हैं नमख के साथ थोड़ा थोड़ी का पाउडर है अब इसके बाद से इसको अच्छे से मिलाईए और सब्जी को ढख कर आप जोड़ दीजिए 5-7 मिनिट के लिए जब जब सब्जी अच्छे से सौक नहीं हो जाए यहां पर हलके से पानी आप छिड़क सकते हैं 2-3 बून जिससे ककोड़ा गल्डे में आसान होता है क्योंकि एक हलका सा मसाला तयार करें गे जिसमें मैंने लिया है लहसुन और कपोड़े का जो कॉम्बिनेशन होता है वह बहुत टेस्टी लगता है थोड़ी सी सुखी धनिया के बीच दाले हैं दोनों चीजों को साथ में कूट लेते हैं अब ये दोनों चीजों को जब हम अलका तर बाकिन हम यहां पर और बहुत ज़्यादा कोई मसाले यूज नहीं करने वाले हैं कश्मीरी लाल मिर्च मैंने डाला है सिर्फ कलर के लिए थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर आप अपनी टेस्ट के अपार्डिंग डाल सकते हैं वैसे मैं कखोड़े की सब्जी में परसनली Biz तीखी मिर्च को अवायड ही करती हूं तो यहां पर हम क्या करेंगी जो मसाला हमने रेटी किया है राल मिर्च और येहां पर रच पर एक तुछ मिला दीजे, मसाले को मिलते ही आपढ़ मिलाते ही सब्जी से एक अलग सा underlying flavor जिसे से जो सब्जी का टेश्ट बहुत अच्छ को खाते हैं तो मैं कषमीर लाल मिर्ज फुड़ा प्रिपर करती हूं अगर आप चाहें इससा किब्भी इसकी जगा कर सकते हैं इसकी जगहां पर आप फरी मिर्ज या फिर नॉमाइल मिर्ज का्यूस कर सकते हैं मसाले को अच्छे मिलाएंगे और जुकि हमने डाला है है कोड़ा सा फानी और कपोड़ा को गल्ले में बी थोड़ा सा ताइम है तो हम वापस से एक बर लगा देंगे ठक्कल धक्कल लगा कर मैं वापस से तीन से चाल मीनित और पकाूण हूँ तीन से मिनित बाग सबजी को खूल कर चेक सब्जी हमारी अब इस चायड पर फोड़ी से सौफ हो गई है, देखिए मैं कखोड़े को इस तरीग से चेक कर रही हूं, तो कखोड़ा आसानी से इस ते टोट रहा है, अब यहां पर मैंने डाला है अनारदाने का पाउडर, अगर आपके पास अनारदाने का पाउडर नहीं सब्जी का कलर थोड़ा सा चेंज होता है अनारदाने की वज़े से अब हमारी सब्जी बन कर तयार है आप चाहिए तो थोड़ा सा खुले पे एक डो मिनट इसको और प्राइ कर सकते हैं पर सब्जी हमारी बहुत ही टेश्टी लजीश्ती बन कर तयार है एक दम कम तेल मसालों के साथ और इस सब्जी पराठो के सब्साथ बहुत अच्छी लगती है आप की घर में इन बीमारियों से रैलेत बिष्टेट कोई भी पेशेंट हो शुगर ब्लड पेशार्ट, डायबिति या फिर वावा सी समधी यह समस्या हो तो उनको सब्जी खाने को दीजिए होग करती हुँ दोस्तों कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी साथ ही इसके health benefits भी पसंद आए होगे फिर मिलेंगे मेरे नए वीडियो में तब तक के लिए गड़ बाई थैंक यू